जहाँ आज मध्य प्रदेश विधानसभा सत्र का बजट सत्र आज है और कुछ ही देर में विधानसभा पहुँचेंगे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान। उसके अलावा राज्यपाल अभिभाषण के दौरान सदन में रहेंगे मौजूद। अभिभाषण पर कृतज्ञता ज्ञापन प्रस्ताव रखेंगे मुख्यमंत्री। बारह बजकर पंद्रह मिनट पर होगी कार्य मंत्रणा समिति की बैठक। आपको बता दें, भोपाल में आज बजट सत्र की शुरुआत होने वाली है।
मध्य प्रदेश विधानसभा का सबसे महत्वपूर्ण सत्र आज से शुरू होने जा रहा है। चुनावी साल है और बजट सत्र है और लगातार हम देख रहे हैं, कल भी सर आपने तैयारियों की समीक्षा ली और एक लंबा सत्र है, जैसी मांग लगातार विपक्ष कर रहा था उस हिसाब से एक बड़ा समय भी आपने दिया है।
नहीं, वह सत्र बजट सत्र इसी तरह से होते हैं और बजट सत्र में तारीखों से मैं फिर भी गणना नहीं करना चाहता हूँ। बजट सत्र दोनों पक्ष कैसे चलाते हैं महत्वपूर्ण ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा बातें हो जाएं, ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड्स हो जाए, उसकी चर्चा हो जाए, मंत्रियों के आश्वासन आ जाए, ये सारी चीज़ें होना चाहिए उसमें बजट, क्योंकि ये इस वर्ष के चुनाव का माने पाँच साल के चुनाव का अंतिम बजट सत्र है। अभी तो एक और आएगा, पर ये अंतिम बजट सत्र है, इसलिए सबकी जनता की भी आशा, अभिलाषा, अपेक्षा और तमाम सारे लोगों की आशा इससे जुड़ी हुई है।
लगभग सर सैंतीस सौ से ज़्यादा प्रश्न आए, लेकिन अच्छी बात है कि इस बार पंद्रह सौ से ज़्यादा प्रश्न जो है आपके ऑनलाइन आए हैं, जो लगातार आप प्रयास कर रहे थे उसमें अब सफलता ज़्यादा मिल रही है।
नहीं, वो अभी भी साठ चालीस का रेशियो है। हम ये चाहते हैं कि सौ प्रतिशत क्यों ना हो, और इसीलिए बार बार जो विधानसभा डिजिटलाइजेशन की बात कर रहा हूँ, इसीलिए कर रहा हूँ कि ये ऑफलाइन वाला हमेशा के लिए विवाद ही समाप्त हो जाए, सब कुछ ऑनलाइन हो जाए।
इस बार तो जो है विधायकों को सॉफ्ट कॉपी मिलेगी, टैब के रूप में दिया जा रहा है बजट भी।
बजट इस बार पेपरलेस बजट कर दिया है, इसीलिए उनको सबको टैबलेट दे रहे हैं और आप लोगों को वो दे रहे हैं, क्या क्या कहते हैं उसको, पेन ड्राइव दे रहे हैं, जिससे आप भी निकाल करके उसको ठीक से लिख सकें, दिखा सकें। इसलिए
सर क्या उम्मीद कर रहे हैं दोनों पक्षों से? हमेशा आपकी एक उम्मीद रहती है, लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण सत्र है इस लिहाज से।
ये दोनों के लिए महत्वपूर्ण है, सरकार के लिए भी और विपक्ष के लिए भी, क्योंकि मैराथन दौड़ का अंतिम सौ मीटर बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो ये इसको विधायकों को देखना चाहिए कि हमारी ये मैराथन की पाँच साल के मैराथन की सौ मीटर अंतिम बची हुई दौड़ है, उसको इस हिसाब से लेना चाहिए।
धन्यवाद सर। तो बेहद महत्वपूर्ण समय में, क्योंकि थोड़ी देर बाद सत्र शुरू होना है, हमारी विधानसभा अध्यक्ष जी से बात हुई और दोनों के लिए उन्होंने सबसे बड़ी समझाइश ये दी है कि ये बहुत महत्वपूर्ण सत्र है और इसी हिसाब से दोनों पक्ष इसमें अपना रवैया रखें। कैमरा मैन हरी के साथ अनुराग मालवीय, INH 24X7 Bhopal. जी।
आपको बता दें कि आज मध्य प्रदेश में विधानसभा का बजट सत्र है और मध्य प्रदेश विधानसभा में सत्र कुछ ही देर बाद शुरू होने वाला है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी इसी सत्र में शामिल होंगे। इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ बने हुए विशेष संवाददाता अनुराग मालवीय। अनुराग, विधानसभा बजट सत्र आज से शुरू होने जा रहा है, क्या कुछ मध्य प्रदेश वासियों को उम्मीदें हैं, क्या कुछ विशेष इस सत्र में आज हो सकता है?
देखिए, आज की बात करते हैं तो चूँकि सत्र तो पूरा ही महत्वपूर्ण है, बजट सत्र है, जैसा खुद विधानसभा अध्यक्ष भी कह रहे थे, हमारी उनसे बात हुई थी कि ये सबसे महत्वपूर्ण सत्र है, इस बात को समझना होगा। लेकिन अगर हम बात करते हैं आज की कार्रवाई की तो राज्यपाल का अभिभाषण है जो अपने आप में महत्वपूर्ण होगा। एक साल में जो भी सरकार की उपलब्धियाँ रही हैं पिछले वित्तीय वर्ष से लेकर अभी के अभी तक के, उन सभी उपलब्धियों को कहीं ना कहीं उसमें जिक्र आएगा। कितनी सहमति सत्ता पक्ष की, कितनी सहमति विपक्ष की बनती है, ये देखने वाली बात होगी इस पूरे उसमें। लेकिन साथ में अगर हम बात करते हैं इस पूरे सत्र को लेके, तो ये सत्र में जिस तरह की तैयारियाँ दोनों पक्षों की है, कई सारे बड़े मुद्दे हैं जिन पर कहीं ना कहीं सदन गरमाएगा। खास तौर पर अगर हम बात करें, आदिवासियों का एक मुद्दा है जो काफी महत्वपूर्ण होने वाला है, राशन का मुद्दा है जो बहुत ज्यादा जिसको लेकर ध्यान आकर्षण लगे हुए हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें पानी की समस्या है उस पर है, बिजली बिलों का मुद्दा है, ये तमाम बड़े मुद्दे हैं जिन पर सत्र गरमाएगा। क्योंकि बजट पर चर्चा होगी तो बजट में किस तरह की घोषणाएं उद्घोषणाएं, कितनी सौगातें मिलने वाली है, इस पे सिर्फ सत्ता पक्ष और प्रतिपक्ष की निगाहें नहीं रहेगी, पूरे प्रदेश की निगाहें रहेगी। तो ये देखने वाला बा, बात होगी कि एक मार्च के बजट में क्या आने वाला है। इस सत्र की बात करें कि तो जब बजट पर चर्चा होगी तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण होगा, बड़ा फोकस होगा कि इस बार कमलनाथ की उपस्थिति किस तरह रहती है, क्योंकि पिछले कई सत्रों में वो उपस्थित उस तरह से नहीं रहे जैसी उम्मीद की जा रही थी और उस पर भी जमकर सियासत गरमाई है। लेकिन चूंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है, चुनावी साल का बजट सत्र है, तो उनकी उपस्थिति भी मायने रखती है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज जो है साढ़े दस बजे पहुंच जाएंगे, सभी कार्य मंत्रणा समिति की बैठक होगी, नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह पहुंच जाएंगे और उसके बाद में एक बैठक के बाद सभी अगुवाई करेंगे विधानसभा अध्यक्ष समेत राज्यपाल की, जो दस बज के अट्ठावन मिनट पर विधानसभा पहुंचेंगे, क्योंकि ग्यारह बजे से अभिभाषण का समय है, ग्यारह बजे से कार्रवाई शुरू हो जाएगी। जी
जी अनुराग, चूंकि ये चुनावी साल है, क्या कुछ लगता है जनता को लुभाने वाला बजट पेश किया जाएगा शिवराज सरकार की ओर से?
देखिए, कल हमारी वित्त मंत्री से बातचीत हुई थी, काफी लंबी बात हुई। उन्होंने साफ तौर पे इशारा किया कि ये बजट जो है जनता का बजट है और साफ तौर पे जब चुनावी साल होता है तो बजट जनता का ही होता है, तो कहीं ना कहीं जनता को बहुत सौगातें मिलने वाली। लाडली बहनी बहना योजना बहुत महत्वपूर्ण योजना है और उसके लिए काफी बड़ी राशि इसमें आवंटित की जा रही है। क्योंकि बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा है 2023 के चुनाव में, तो उसको फोकस में रखते हुए नए उद्योगों की बात है, नई नौकरियों की बात है, उसके लिए एक बड़ा बजट यहाँ यानी कि युवाओं को फोकस किया जाएगा। महिलाओं और युवाओं पे काफी फोकस इस बजट में रहने वाला है। इसके अलावा चूंकि विकास कार्यों को लेकर हमने देखा विकास यात्रा निकली है, हजारों की संख्या में विकास कार्य भूमि पूजन हुए हैं, इनके लिए भी एक बड़ा आवंटन यहाँ होने वाला है, क्योंकि सड़क, बिजली, पानी ऐसे मुद्दे हैं जो सीधे वोट को प्रभावित करते हैं। तो इन बजट में इन तमाम चीजों को लेकर सौगातें साफ तौर पर नजर आएगी, जिसका कहीं ना कहीं अप्रत्यक्ष रूप से इशारा कल जगदीश देवड़ा यानी कि वित्त मंत्री ने कर दिया था। जी
जी अनुराग, रूरल एरिया की बात कर लेते हैं क्योंकि शहरों में तो विकास हो ही रहा है, क्या इस बजट से रूरल एरिया में भी इस बार कुछ फायदा मिलने वाला है?
देखिए, मध्य प्रदेश में अगर हम देखें तो जो सबसे बड़ी मुश्किल भारतीय जनता पार्टी की रही है 2018 के चुनाव में, जिसमें वो सत्ता से बाहर हुई थी, वो ग्रामीण क्षेत्र ही था। तो साफ तौर पे बहुत बड़ा फोकस है, पंचायतों के लिए नई नीति है, सरपंचों और सचिवों के पास में जो वित्तीय अधिकार हैं उसको लेके इस बजट में नए आवंटन है। और इसके अलावा ग्रामीण क्षेत्रों में हमने कल भी देखा मुख्यमंत्री ने जो अपनी विकास यात्रा का समापन किया वो एक ग्रामीण क्षेत्र से किया। तो हम इससे बहुत स्पष्ट रूप से समझ सकते हैं कि ग्रामीण क्षेत्रों को बड़ा फोकस में रखा जाएगा बजट में, और खास तौर पे सड़क, पानी और बिजली, ये तीन बड़े ऐसे संसाधन होंगे जिनको बेहतर करने के लिए इस बजट में काफी सारी सौगातें होंगी ग्रामीण क्षेत्रों के लिए। जी।
जी अनुराग, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए। हमारे साथ बने होते हैं हमारे साथी अनुराग, जो आज बजट सत्र में जो कुछ सौगातें जनता को मिलने वाली हैं उसके बारे में विस्तार से बता रहे थे। जल, पानी, बिजली को लेकर यहाँ पर सौगात मिलने वाली है, वहीं ग्रामीण क्षेत्रों को लेकर भी बजट अच्छा हो सकता है। कुल मिलाकर यहाँ पर साफ हुआ है कि इस बार का बजट जनता का बजट होगा, जनता के लिए अच्छा बजट होगा। कई सारी सौगातें मध्य प्रदेश की बजट में राज्य को मिलने वाली हैं।